साथियों, किसानों की तरह ही हमारे यहां दसकों तक देश के स्रमिकों को भी कानून के जान में उल्जा कर रखा गया है। जब जब स्रमिकों ने आवाज उठाई, तब तब उनको कागज पर एक कानून दे दिया गया। अलग कानून, ऐसे अनेक कानून थे, जरुरत स्रमिकों का जीवन आसान बनाने की थी, लेकिन उनके जीवन को कानूनी दाव पेचों में उल्जा कर रख दिया गया। इस वज़े से वो इनसाप के लिए कौट का रुख करने करते भी तो बरसो बरस कचरी के चकर ही काड़ते रह जाते हैं। अब इस्थित्य को बदल दिया गया है। चार लेवर कोर्स, चार लेवर कोर्स के माध्यम से देश के स्रमिक साथियों को दर्जनों कानूनों के कूच चकर से भार निकालने का प्रयास हमने किया है। स्रमिकों के स्वास्त, स्रमिकों की सुरक्षा, स्रमिकों की सुविधा और स्रमिकों के वेतन को लेकर अब कानूनों को सरल बनाया गया है, सहज बनाया गया है। नए कानूनों के माध्यम से देश के सभी करीब पचांस करोड संगठीत और असंगठीत छेत्र के समिकों को वेतन मिले और वो भी समय पल मिले इसको कानूनी रूप से अनिवार ये कर दिया गया है अभी तक खनन, बिल्डिंग और कंस्ट्रक्शन वर्कर, स्वीपिंग और क्लीनिंग, मैनुफेक्टरिंग ऐसे कुछ कामों से जुड़े, देश के सिरफ 30% समिक को ही न्यूनतम वेतन मिलता था, याद रखिये, सिरफ 30%, 30% अब IT इंडिस्ट्री, होटेल, ढाबा, ट्रांस्पोर्ट, गरेलू कामगार, और संगड़िक छेत्र के तमाम दूसरे समिकों को भी ये सारे हक मिलेंगे, इसके दायरे में लाया गया है हमें, हमें समिकों के आशिरवाद मिलने वाले हैं, साथियों, अभी पूरे देश में, न्यूनतम वेतन को लेकर, करीब दस हजार अलग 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 दरे हैं, आप चोग जाएंगे सुन करके, दस हजार अलग अलग दर, हमने दस हजार दर बताई है वो, जीवन तो उसको उसी व्यवस्था में जीना पड़ता है, अब नए प्रावधानों से, दस हजार को कम करके, सिरफ करीब करीब दोशों के अंदर ही उसको कर दिया गया है, बड़ी महनत पड़ी है, लेकिन किया है, इसके अलावा, अब ठेका मजदूरी के स्थान पर, एक फिक्स ट्रम के रोजगार का भी विकल्ब दिया गया है, ऐसे समिकों को, रेगुलर, रेगुलर कर्मचारी की तरह ही वेतन मिलेगा, वेलफेर से जुड़ी दूसरी युजनाओं का लाभ भी मजदूर को मिलेगा, और उनी की तरह काम के गंटे भी फिक्स होंगे, 12 पंडे, 10 गंटे मजदूरी करवा लेना, यह अब बंध होगा, वहीं एक राज्य से दूसरे राज्य में काम के लिए जाने वाले स्रमिक साथ्यों के स्वास्त, सुरक्षा, इसके लिए भी इसमें हर जरूरी प्रावधान किया गया है, पिसानों, खेत मदूरों, छोटे दुकानदारों, असंगडिक छेत्र के मदूरों के लिए, साथ वर्स की आउके बाद, पैंशन और बिमा से जुड़ी योजना है, हमारी सरकार ने पहले से ही उसका आरम कर दिया है, अब नए प्रावधानों से ये सामाजिक सुरक्षा का ये कवच और मजबुत होगा, ये नए प्रावधान देश के उद्योगों के लिए भी, उनके लिए भी एक प्रकार से काम करना सरल करेंगे, आसान बनाएंगे, करप्षन भी रुकेगा, इस वज़े से संगडिक छेत्र का दायरा भी बढ़ेगा, और रोजुकार के नए अवसर भी उपलक्त होंगे,